Rahul Gandhi ने BJP की बोलती बंद करके रख दी है। BJP की सारी कोशिशों पर पानी फेर दिया है। Rahul Gandhi के बयानों के BJP के पास जवाब नहीं है और इसलिए उन्हें जान से मारने की धमकियाँ तक दिलवाई गई, जिससे साफ है कि Rahul Gandhi की बढ़ती लोकप्रियता से BJP में खलबली मची हुई है, पार्टी खिसियाई हुई है। नतीजा, BJP राहुल पर हमलावर है, लेकिन BJP जितना Rahul Gandhi पर हमला बोल रही है उतना ही राहुल मजबूत हो रहे हैं। और अब राहुल ने एक बार फिर सीधा PM मोदी पर निशाना साध दिया। राहुल ने BJP और PM मोदी से कुछ सवाल पूछे हैं, जिससे BJP एक बार फिर बौखला गई है। और इस रिपोर्ट में हम राहुल के BJP पर हमले की ही बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूँ अंशिता। हरियाणा, जम्मू कश्मीर में चुनाव चल रहे हैं और महाराष्ट्र, झारखंड में चुनाव होने वाले हैं, जिसके चलते Congress चुनाव की तैयारियों में लगी हुई है और इसकी कमान संभाल रखी है Rahul Gandhi ने। Rahul Gandhi जहाँ भी चुनाव प्रचार के लिए जा रहे हैं, BJP और PM मोदी पर जमकर निशाना साध रहे हैं। और खासकर लोकसभा चुनाव के जो नतीजे आए हैं उससे Congress का उत्साह बढ़ा हुआ है और Rahul Gandhi अपनी हर रैली में ये बात कह रहे हैं कि अब मोदी के जो है कंधे झुके हुए रहते हैं। तो सिर्फ भारत में ही नहीं, Rahul Gandhi जब अमेरिका पहुँचे थे उस समय भी उनके बयानों ने BJP की नींद उड़ा दी थी। आरएसएस पर भी Rahul Gandhi ने जमकर निशाना साधा था। नतीजा ये हुआ कि जब राहुल के सवालों का जवाब BJP के पास नहीं था तो खिसियाई हुई BJP ने Rahul Gandhi को जान से मारने तक की धमकी दे दी थी। BJP सांसदों ने यह तक कहा था कि तुम्हारा हाल भी तुम्हारी दादी इंदिरा गांधी जैसा हो जाएगा। वहीं कुछ ने तो ये भी कहा कि जो भी Rahul Gandhi की जीभ काटेगा उसे 11 लाख का इनाम दिया जाएगा। इस तरह के तमाम बयान BJP नेताओं की तरफ से आए थे और उस पर BJP आलाकमान ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी थी, इस पर आपत्ति नहीं जताई थी, ना ही उन नेताओं के खिलाफ अभी तक कोई कार्रवाई हुई है। खैर, वो दूसरा मुद्दा है, लेकिन Rahul Gandhi ने बहुत ही शांति से इस मामले को संभाला और कोई भी प्रतिक्रिया तक देना जरूरी नहीं समझा। यहां तक कि किसी भी रैली में राहुल ने इमोशनल कार्ड नहीं चला और इन जो BJP नेताओं ने उनके खिलाफ जो बयान दिए उनका जिक्र तक नहीं किया। अब राहुल की इस समझदारी की भी चर्चा हर तरफ हो रही है, हर कोई राहुल की तारीफ कर रहा है और इससे भी BJP को करारा झटका लगा है। लेकिन अब एक बार फिर Rahul Gandhi ने BJP को सवालों के कटघरे में खड़ा कर दिया है। राहुल ने एक वीडियो जारी किया है और उसमें जो सवाल पूछे हैं उसने तहलका मचा दिया। Rahul Gandhi ने सीधे-सीधे सवाल कर लिया है कि सरकार की नीति कौन तय कर रहा है, एक भाजपा सांसद या प्रधानमंत्री मोदी। और क्या कुछ बोले राहुल, पहले ये वीडियो देखिए।
नमस्कार। ये BJP के जो लोग होते हैं ये आइडियाज़ को टेस्ट करते रहते हैं। ये किसी से कहते हैं कि आप ये आइडिया पब्लिक में रखिए और फिर रिएक्शन देखते हैं। यही हुआ है। उनके एक सांसद ने किसान कानून जो काले कानून थे उनको रिवाइव करने की बात की है। मोदी जी आप क्लैरिफाई कीजिए, आप इसके खिलाफ हैं या आप फिर से बदमाशी कर रहे हैं? क्या वो किसान के कानून रिवाइव करेंगे या नहीं? और अगर करेंगे तो फिर मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि इंडिया गठबंधन पूरा इनके खिलाफ खड़ा हो जाएगा। 700 लोग शहीद हुए हैं, उनकी याद करनी है, उनकी रिस्पेक्ट करनी है। मोदी जी ने दो मिनट मौन नहीं रखने दिया था, हम ये कभी नहीं भूलेंगे। धन्यवाद।
वीडियो के साथ उन्होंने लिखा कि सरकार की नीति कौन तय कर रहा है, एक भाजपा सांसद या फिर प्रधानमंत्री मोदी। 700 से ज्यादा किसानों, खासकर हरियाणा और पंजाब के किसानों की शहादत को लेकर भी भाजपा वालों का मन नहीं भरा। इंडिया हमारे अन्नदाताओं के विरुद्ध भाजपा का कोई भी षड्यंत्र कामयाब नहीं होने देगा। अगर किसानों को नुकसान पहुंचाने के लिए कोई भी कदम उठाया जाएगा तो मोदी जी को फिर से माफी मांगनी पड़ेगी। अब 43 सेकंड के इस वीडियो में उन्होंने बिना नाम लिए BJP सांसद Kangana Ranaut के बयान का मुद्दा उठाया, जो उन्होंने कृषि कानून को लेकर दिया था। उन्होंने सीधा PM मोदी को चुनौती दी कि अगर आपकी सरकार ने कृषि कानून लागू किया तो इंडिया गठबंधन पुरजोर तरीके से विरोध करेगा। अब एक तरफ तो Rahul Gandhi ने मोदी सरकार को चुनौती दे डाली है, वहीं दूसरी तरफ PM मोदी और BJP पर गंभीर आरोप भी लगा दिया। Rahul Gandhi ने कहा कि Kangana Ranaut ने जो बयान दिया है या फिर BJP के जो भी नेता या सांसद विवादित बयान देते हैं, वो सब BJP आलाकमान के इशारे पर देते हैं। आलाकमान अपने नेताओं से पहले बयान दिलवाते हैं और फिर टेस्ट करते हैं कि उस पर लोगों की कैसी प्रतिक्रिया आ रही है।
नमस्कार। ये BJP के जो लोग होते हैं ये आइडियाज को टेस्ट करते रहते हैं। ये किसी से कहते हैं कि आप ये आइडिया पब्लिक में रखिए और फिर रिएक्शन।
दरअसल Rahul Gandhi ने BJP पर ऐसा आरोप इसलिए लगाया क्योंकि ये कोई पहली बार नहीं हुआ है, बल्कि ऐसा होता रहा है। BJP के सांसद या नेता पहले विवादित बयान देते हैं, उस पर जब लोगों की नाराजगी का सामना BJP को करना पड़ता है या फिर वो मुद्दा कितना तूल पकड़ रहा है ये बात BJP को पता चलती है, तो पार्टी अपने नेता के बयान से किनारा कर लेती है। जैसे प्रज्ञा ठाकुर ने गोडसे को देशभक्त बता दिया था, इस पर भी खूब बवाल मचा था। लोकसभा चुनाव 2019 के अंतिम चरण से पहले प्रचार के दौरान साध्वी प्रज्ञा ने नाथूराम गोडसे को देशभक्त बताया था। उन्होंने कहा था गोडसे देशभक्त थे, हैं और रहेंगे। गोडसे को आतंकवादी कहने वाले स्वयं के गिरेवा में झांक कर देखें, चुनाव में ऐसे लोगों को जवाब दे दिया जाएगा। उनके इस बयान पर कुछ ही देर बाद पार्टी ने किनारा कर लिया और कड़ी निंदा करते हुए उन्हें सार्वजनिक तौर पर माफी मांगने की हिदायत दे डाली थी। इस मामले में भी खूब बवाल मचा था। प्रज्ञा को गोडसे को देशभक्त कहना बहुत भारी पड़ गया था। पार्टी ने सख्त कार्रवाई दिखाते हुए प्रज्ञा का नाम रक्षा मंत्रालय की समिति से वापस ले लिया। उन्हें पार्टी संसदीय दल की बैठकों में भी आने पर पाबंदी लगा दी थी। जिस तरह कंगना ने अपने बयान के लिए माफी मांगी है, ठीक ऐसे ही प्रज्ञा को भी माफी मांगनी पड़ी थी। क्या बोली थी प्रज्ञा, पहले सुन लीजिए।
प्रकार से भगवा आतंक को जोड़ करके इन्होंने जो प्रश्न किया है, और मैंने तत्काल चलते चलते जो उत्तर दिया है वो उत्तर तत्काल में निकला हुआ है। मेरी भावना किसी भी प्रकार से किसी को आहत करने की नहीं थी, ना किसी के मन को कष्ट पहुंचाने की थी। अगर किसी के मन को कष्ट पहुंचा है तो मैं क्षमा चाहती हूँ।
प्रज्ञा ने कहा था, जो पार्टी लाइन है वही मेरी लाइन है, ठीक इसी तरह जैसे कि Kangana Ranaut ने कहा है। लेकिन जानकार बताते हैं कि ये सब सिर्फ दिखावा था, बल्कि प्रज्ञा का कद लगातार पार्टी में बढ़ रहा था। खबर तो ये तक थी कि प्रज्ञा को BJP टिकट देने वाली थी, लेकिन सर्वे रिपोर्ट्स उनके खिलाफ आई। जनता में भी उनके खिलाफ भारी नाराजगी थी, इसलिए उन्हें टिकट नहीं दिया गया। और ये सिर्फ एक ही बयान नहीं था और एक ही मामला नहीं था, बल्कि ऐसा ही विवादित बयान BJP के एक नेता अनंत हेगड़े ने भी दिया था। BJP नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री अनंत हेगड़े ने कहा था कि संविधान में संशोधन के लिए BJP को दो तिहाई बहुमत दिलाएं। उन्होंने कहा था, हमारे पास लोकसभा में दो तिहाई बहुमत है, लेकिन राज्यसभा में हमारा बहुमत नहीं है। आगामी लोकसभा चुनाव में एनडीए को 400 पार सीटें मिलने पर राज्यसभा बहुमत हासिल करने में मदद मिलेगी। उनके इस बयान पर राजनीति भी गर्मा गई थी। तब भी पार्टी ने नेता के बयान से ठीक इसी तरह किनारा कर लिया था जैसे कि हर बार करती है। और इसी सब मुद्दों को लेकर Rahul Gandhi ने अपने वीडियो में जो है BJP को घेर लिया है। Rahul Gandhi ने साफ-साफ कहा है कि ये सब BJP की सिर्फ एक रणनीति है। BJP अपने नेताओं से खुद बयान दिलवाती है और उसके बाद पार्टी उससे किनारा करके ये संदेश देने की कोशिश करती है कि ये तो निजी मामला है, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। तो अब एक बार फिर Rahul Gandhi ने BJP को, PM मोदी को और दूसरे दिग्गजों को कटघरे में खड़ा कर दिया है। अब देखना होगा कि Rahul Gandhi के इन आरोपों से BJP कैसे बचने की कोशिश करती है और क्या प्रतिक्रिया देती है। तो इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है, मुझे कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए dblive. नमस्कार।